MCD चुनाओं के पेश दिल्ली के डिप्ति सियम मनिसी सोधिया के नरेला के दोरे के बाद आम वाधनी पायटी कार्य करताओं में एक नई जोश की लहर दिखाई दे रही है पायटी के कार्य करता होगा कहना है कि इस बार MCD में आपकी सरकार जरूर बनेगी वे भाजपा के ब्रश्टाचार को हम जल्द ही खतम करेंगे प्राइमरी स्कूल है उनकी आलतों में सुधार किया जाए अगर भाजपा की सरकार है जैसे भी MCD में अगर केज़रिवाल की सरकार आती है तो MCD के स्कूलों के लिए क्या किया जाएगा है हमारे सचोधिया जी ने तो इस प्रैमरी स्कूल स्कूल है कि की कैसे पाम होग छ पामुझो इतना है कि आते ही जो डिली सरकार मोडल है वही इसमें आगे लागू किया जाएगा एंदर प्राइमी स्कूल के अंदर एंदर स्कूल में टीचर्स भी पढ़ाते नहीं है बच्चों को नीवी कमजोर रख देते हैं उसके बाद जो मिड़े मिल मिलता है उसमें भी कई बर शिकायते आती है बिल्कुल बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल सही है क्योंकि कोई पर को दबाव तो है नहीं यह सोचते हैं घर की सरकार है पढ़ाना पढ़ाओ वरना मत पढ़ाओ लेकिन इसमें कि हर चीज में बदलाव किये जाएगा और हर चीज को जो भी कमी पेशी को सुधारा जाएगा मिड़े मिल का आपको पता ही है कि कई बर शिकायते आती रहती हैं कि बच्चे मिमार पढ़ जाते हैं कई बर छे पगली मिलती में डे मिल के अंदर तो बहुत सारी चीज़े जो सुधार की वाम पर कुझाईश है देखे समर्थन तो आप देखी सकते हैं बहुत बैतरी समर्थन है जनता का हर रोज समर्थन दस गुना बढ़ रहा है हर घर से माताय बैन है हर हमारे बुज़ूर्ग नोजवान वो यह नहीं सोच रहे की इलेक्शन यह स्वेता खत्री का है वो खुद से सोच रहे कि यह इलेक्शन हमारा है और हर घर से जनता बहार निकलके सड़कों पे गलियों में रोडों पे आ गई है और जनता के बीज में जा रहे हैं किस तरह की समस्या बता रहे हैं आप देखे समस्या चोटी चोटी हैं लेकिन बड़ी गंबीर हैं समस्या यहां सबसे बड़ी जो है नालियों की गलियों की साफ सपाई की नहीं है वह बीज़ेपी 15 साल से रही है शेतर में उन्होंने काम बड़ी की अच्छे से और दूसरी सबसे बड़ी समस्या यह है कि रासंकार परिवारों के काफी ऐसे हैं जो बने नहीं हैं कैंसल करवा दिया है या बने नहीं है वो बेचारे प्रेशान हो गए हैं कि वह कहां जाएं किस से मदद मांगे तो अब हम लोग आगे आए हैं आम से बड़ी समस्या यहां पर दूसरी जाम की समस्या है नरेला को हम बिल्कुल जाम मुक्त कर देंगे अगर जनता का प्यार इसी तरी के समय मिलता रहा तो कल मनी सिसोतिया जीए किस तरह का आशवासन दिया उन्होंने आपने कीमती समय में से थोड़ा समय निकाला नरला वार नंबर 1 कि जनता के लिए और जनता का भी बहुत बहुत दनननावाद करता हूं कि बाहरी संक्या में हराजारों की संक्या में कल बीड'ो उमड़ बड़ी चीशोधिया जी के स्वागत में और जनता का मैं तैया दिल्चत धनवाद करता हूँ वाजपा बार बार आरूप लगाती रहती है कि केजरीवाल सरकार काम नहीं करती ब्रस्टाचार फैलाती है और जिस परकार से केजरीवाल सरकार ने जंगे जंगे पर गलियों में ठेके खोल दी है उसके बारे में क्या क्या है देखिए ऐसा है बीजेपी तो अपनी आदत से प्रेशान हो गी है उन्हें जंता के बीच में जाना अच्छा ही लगता बस उनको छीटा कटी करने में ही मज़ा आता है और रही बात विकास की तो जो हमारे साथ पूरा जंग सहलाब उमर पड़ा है इतनी बीड दिन पर दिन हमारे साथ कंदे से कंदा मिला के चल रही है यह सबूत है केज विवाल जी की सरकार के काम का सबूत है विकास का सबूत है और रही बात आरोप लगाने की तो देखे जहां पर विकास होता है काम होता है तरक्की होती है वह चोटे मोटे आरोप तो विरोधी पार्टिया लगाती है तो क्या केजिवाल सरकार ने सराब के ठेके खोल कर चेत्र में विकास किया है देखे उस निती के उपर भी काफी आरोफ लगे हैं चीटा कटी लगी है और उस नितियों को भी वही काफी उसमें हलाकि वो नितिया काफी ठीक थी कुछ ही उसमें आकर लगी कमिया तो सलाम उसरा करके केजिवाल जी ने बढ़िया उसमें